किसे भी ओफिस एक्षाइव के लिए जो कंप्प्यूटर कोश्टन्स होता है वह लगबग सेम ही होता है तो अब यह में पहले बहोला तो आज मैं टेन कोश्टन्स डिसकर्ज करूंगा यह बहुत ही इंप्पूर्टन टेन से हो सकते तो पूरा एक बाद देख लीजिए अंसर भी सुन लीजिए यह आपके लिए बहुत ही मेहत्बन रहेगा आगे जाके और भी में कॉम्पूटर कॉर्शन लेखे होंगा तो पहले यह देख लीजिए चलिए कॉम्पाइलिंग क्रियेट्स एन एक्जीक्यूटर प्रोग्रम ठीक है अच्छा तो यह जादा डीटियल में नहीं जाओंगा क्योंकि इस डीटियल में जाने के कोई ज़रूरत नहीं है किसी भी ऑफिच एक्जीक्यूटर यह जो एक्जाम होता है उसमें जस्ट एंसी क्यू आपको याद रखने अगर आप सिर्फ आंसर याद रखने जाओ तो भी कफी है ठीक है तो चलिए नेक्स्ट कोश्चन जो है CDRWDs CDRWDs CDRW means read and write ठीक है यह पाच option में से number four is correct can be erased and rewritten ठीक है जो rw जो होता है उसमें erased भी किया जा सकते है फिर return भी किया जा सकता है ठीक है हलाकि CD का अभी तो बहुत ही कम हो चुका है पिंड्राइब यहने की हाट डिक्स जो होता है इसका जो जादा हो गया अभी ठीक है फिर भी यह कुर्शन बहुत इंपोर्टेंट है फास्ट पेज ऑफ ओफ वेस साइड इस कॉल्ड यह बहुत इजिए है home page अच्छा which of the following is popular programming language for developing multimedia webpages websites and web-based application सच्छा यह भी बहुत ही common questions है बहुत ही important भी है मतलब की कौन से इसमें से है following जिसके दुआरा जिसके मतलब कौन से प्रोग्रमिन लेंगविज है इसके दुआरा आप multimedia webpages websites web-based applications यह सब कर सकतो java ठीक है यह बहुत ही पूरानी and strong programming लेंगविज है ठीक है जो भी है बहुत यूस्फुल स्ट्रॉंग मेंस यूस्फुल ओक है इन एक्सेल दैश कांटेंस वन और मोर वोक्षेट अच्छा आपको excel में अब excel मतलब अब MS office के अंदर excel जो powerpoint and word यह तीनों basic के लिए आपके लिए बहुत ही important रहेगा ठीक है इसमें से ज्यादा question यानि कि दस में से नौ questions मन लिए इसमें से आएगा एक question साइथ इधर उदर से आ सकता है ठीक है तो इन एक्सेल वर्क बूक कॉंटेंस वन और मोर वक्षेट वर्क बूक ऑशन नंबर टू करेक्ट होगा वर्क बूक में ज्यादा वक्षेट भी रहे जाकता है ठीक है टूपिल ओन अब दा मोस्ट कॉस्टेंस इन इस सेग्मेंट टूपिल इस ट्यूपिल क्या होता है इसी तो थबहुत था थाम सथ होता है आगे जाके भी में आपके सब्सक्राइब करूंगा जो टाम्स एक्ग्जाम में बहुत ज़्यादे इंपोर्ड्ट है तो एक टूपल ईसे रो वाफ टेविन होता है ठीक है अच्छा चलिया आच्छ को देए अच्छ यह सब्सक्रा शैने कर्थेव भाज़िंग करते हो ठीक है अच्छ नेक्स से अच्छ कोश्टन इफ नूवडिवाज जेए अच्छ नूवडिवाज इताउड ह्टो एकपूटरी शैने कियो को क्या शैने कोडिलेश्टा अच्छ प है ओसीय स्टेंट फर यह अब्रिविएशन है बहुत इंपोर्टेंट है अच्छा ओसीय स्टेंट पर अप्रिक अप्टिकल क्यरेक्टर रिगोगनेशन ओक है लास्ट कोस्टिन कि अफ्टूड़ सेग्वेंट विच की इसी उस्ट इन कॉंबिनेशन विज एनाद की तुप फॉर्म एस पेसिफिक टास्क अच्छा इसका मतलब समझ गया हो कौन से की है जिस की ने दूसरे की के सथ कॉंबिनेशन मतलब कॉम्बाइट होके कोई एक परफॉर्म कर सकता है मत इसका जो आंसर है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अब वीडियो को देखके पुरायात कर लीजिए यह आपके लिए हेलफुल रहेगा वीडियो अच्छे लगते जरूर लाइक कीजिए लाइक से मेरे को पाता चलते है अपनी सेग्मेंट लाइक किया हो कि नही अगर इसे वीडियो परने के लिए सब्सक्राइब करें लिए सेंक्यू आल दे बेस्ट किप प्रिपेरिए